Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, मैं BUDDHASEN सिंह स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल study_with_buddhasen पर। हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे नए एक्सपर्ट हमारे Sanjay Sir, जो आपकी संपूर्ण तैयारी इस चैनल के माध्यम से करवाएंगे। वो भी पूरी तरह फ्री कोर्स होंगे, सारे लेक्चर आपको फ्री मिलने वाले हैं। अगर आप यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड से तैयारी कर रहे हैं, NCERT की संपूर्ण तैयारी चाहते हैं, तो आपको जो है इस चैनल पे संपूर्ण वीडियोज और लेक्चर पीडीएफ जो आपको फ्री मिलने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि रो-, रोज़ाना आपको Sanjay Sir के वीडियोज आपके मिलने वाले हैं और वो भी आपको फ्री और कास्ट मिलेंगे। तो आप जो है अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं इस चैनल के माध्यम से।
Welcome friends, मैं संजय सिंह फिर से आ गया हूं अपने लेक्चर के अगले एपिसोड में, यानी प्रकाश का चैप्टर चल रहा है इस समय, मैं उसका अगला एपिसोड लेके आ गया हूं। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे प्रकाश की घटनाओं के बारे में। किसके बारे में? प्रकाश की घटनाओं के बारे में। उन घटनाओं में पहले तो हम क्या देखेंगे? पहले तो हम देखेंगे क्या कि प्रकाश में कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं। तो कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं? पहले तो परावर्तन होता है। क्या होता है? परावर्तन होता है। दूसरा क्या होता है? अपवर्तन होता है। दूसरा क्या होता है? अपवर्तन होता है, अपवर्तन होता है। तीसरा क्या होता है? विवर्तन होता है। क्या होता है? विवर्तन होता है। फिर क्या होता है? प्रकीर्णन होता है। आपको इतनी सारी घटनाओं को पढ़ना नहीं है, सिर्फ आपको क्या-क्या पढ़ना है? पहली आपको पढ़ना है प्रकाश का परावर्तन। क्या पढ़ना है? परावर्तन पढ़ना है। फिर क्या पढ़ना है? अपवर्तन पढ़ना है, अपवर्तन पढ़ना है। फिर क्या क्या पढ़ना है? प्रकीर्णन पढ़ना है। क्या पढ़ना है? प्रकीर्णन पढ़ना है। तो इतनी सारी चीज़ों को आपको स्टडी करना है। अब हम आते हैं अपने पहले लेक्चर में। इसके पहले हम बता दें, हम पूरे लेक्चर को दो भागों में डिवाइड करेंगे। पहला भाग होता है उसका क्या? दर्पण, और दूसरा भाग होता है प्रकाश। क्यों? क्योंकि कोई भी परावर्तन या हो या अपवर्तन हो, कोई भी घटना के लिए, मतलब किसी भी प्रकार की घटना के लिए दो चीज़ों का होना जरूरी है। पहले तो दर्पण का होना जरूरी है और दूसरा प्रकाश का होना जरूरी है। ना तो बिना प्रकाश के परावर्तन संभव है, ना तो दर्पण के बिना संभव है। तो इसलिए हम दो भागों में डिवाइड करेंगे, पहला तो दर्पण और दूसरा प्रकाश। ठीक है, तो पहला हम पहले बात करेंगे प्रकाश के बारे में और कल यानी अगले लेक्चर में बात करेंगे दर्पण के बारे में। तो चलिए पहले आते हैं प्रकाश के बारे में। तो प्रकाश में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे आपका क्या?
प्रकाश का परावर्तन। तो परावर्तन के बारे में चर्चा करेंगे। परावर्तन क्या होता है? उच्च कोटि के पालिश, यानी प्रकाश की किरण जब किसी चमकीली सतह पर पड़ने के पश्चात जिस माध्यम से जाती है उसी माध्यम में वापस लौट आती है, तो वो क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। जब प्रकाश की किरण किसी चमकीली सतह पर पड़ने के पश्चात जिस माध्यम से जाता है उसी माध्यम में वापस लौट जाता है, तो इस घटना को क्या कहते हैं? परावर्तन कहते हैं। बस इतना सही है। अब जब प्रकाश का परावर्तन हो गया तो उसके कुछ नियम भी है भाई, नियम है ना। तो नियम क्या है? देखिए ये है आपका क्या, समतल दर्पण। दर्पण तो खैर हमने बताया नहीं, तो समतल दर्पण होने का कोई सवाल ही नहीं है, दर्पण है। और ये है आपका आपतित किरण, ये है अभिलंब, क्या है? अभिलंब। और ये है परावर्तित किरण। ये वाला एंगल और ये वाला एंगल खैर हमारा कम ज़्यादा है, लेकिन आप बनाएंगे तो ये एंगल और ये एंगल बराबर होता है, इसे बोलते हैं आई, इसे बोलते हैं आर. तो आई मतलब आपतन कोण और आर मतलब अपवर्तन कोण। ये जो ये वाली किरण है ये कहलाती है आपकी आपतित किरण। कौन सी किरण? आपतित किरण। और जो ये वाली किरण है ये क्या कहलाती है? ये क्या कहलाती है? परावर्तित किरण। क्या कहलाती है? परावर्तित किरण। तो आपतित किरण, परावर्तित किरण, ये वाली आपतित, परावर्तित और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं इस पॉइंट पर। और दूसरा क्या है? ये आपतन कोण और अप परावर्तन कोण दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। यही दो नियम है बस। ठीक, इतना समझ में आया? मतलब परावर्तन के दो नियम होते हैं। पहला क्या? आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है और आप आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं या एक ही समतल पर होते हैं, एक ही तल पर होते हैं। इतनी बात क्लियर हुई? आगे बढ़े। चलिए, ये देखिए जो फिगर हम बनाए थे वो यहाँ पर दिखाया गया है। ये आपका आपतित किरण हो गई, ये आपतन कोण, अभिलंब, परावर्तित किरण और परावर्तन कोण आर. तो अब इसमें ये वाला जो पार्ट है ये आपका क्या है? यही है दर्पण। तो अब भाई जब दर्पण की बात आ गई तो सबसे पहले हमें दर्पण के बारे में जानना चाहिए कि दर्पण क्या है। ठीक, तो दर्पण क्या है इसके बारे में जानने के लिए आप जुड़े रहिए मेरे साथ। मिलेंगे कल अगले लेक्चर में और शुरू करेंगे दर्पण। Thank you, thank you very much.